Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज का वीडियो है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप straddle को किस तरह से trade कर सकते हो और अगर market आपको चैलेंज करता है, आपकी पोजीशन है उसको market चैलेंज करता है, तो आप किस तरह से उसको मैनेज कर सकते हो, किस तरह के एडजस्टमेंट आप यहाँ पे कर सकते हो, ये मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के मैं आपको सीधा स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूँ और वहाँ पे आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको एक straddle को मैनेज करना है। लेकिन एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं कि इस कमिंग सैटरडे को मैं एक फ्री वेबिनार कंडक्ट कर रहा हूं जो कि होने वाला है कैलेंडर स्प्रेड के ऊपर। क्योंकि market में वॉलेटिलिटी है वो काफ़ी नीचे है आजकल, तो यहाँ पे सबसे रिलेवेंट जो स्ट्रेटजी है वो कैलेंडर स्प्रेड है। तो इस कमिंग सैटरडे को मैं ये वेबिनार कंडक्ट कर रहा हूँ जो कैलेंडर स्प्रेड के ऊपर होगा। इसकी ड्यूरेशन एक से डेढ़ घंटे के आप मानिए, तो एक से डेढ़ घंटे हम डिस्कस करेंगे कैलेंडर स्प्रेड को और उसके बारे में डिटेल में हम समझेंगे। तो ये वेबिनार है, ये कमिंग सैटरडे को कंडक्ट होगा and it is absolutely free of cost. आप इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, ऐप का लिंक मैंने आपको दिया है Option Sailor के ऐप का, तो ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे जाके आप इसको इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं सीधा आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलता हूं और अब समझते हैं कि एक straddle को हम किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। तो देखिए ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूं और अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से आपको एक straddle को trade करना है। तो देखिए अभी market trade कर रहा है 19,100 पे, आप 19,000 मान के चलिए, लेट से market 19,000 पे trade कर रहा है, तो straddle में क्या होगा, 19,000 का मैंने एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया और एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया। तो यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ, ये आप देखिए मैंने 19,000 का एक कॉल ऑप्शन सेल किया है, एक पुट ऑप्शन सेल किया है। तो यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, market आपको जिस भी तरफ चैलेंज करे, ये एडजस्टमेंट क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। market आपको जिस भी तरफ चैलेंज करता है, मान लीजिए market आपको ऊपर की तरफ चैलेंज करता है, तो जब market ऊपर जाता है, ऊपर आपका ब्रेक इवन कहाँ पे 19,500 पे, आपने 19,000 का एक पुट ऑप्शन, एक straddle सेल किया, एक पुट ऑप्शन सेल किया, एक कॉल ऑप्शन सेल किया है। तो market अगर आपको ऊपर चैलेंज करता है, market 500 पॉइंट ऊपर जाके और 19,500 पे चला जाता है, तो आपको करना क्या है, जितना ऊपर market चला गया है आपके straddle से, ठीक है, जैसे इस केस में 19,000 का straddle मैंने trade किया है और market अगर 19,500 पे चला जाता है, जो कि मेरा ब्रेक इवन है, अपर ब्रेक इवन है, तो वहाँ पे मैं क्या एडजस्टमेंट करूँगा, जितना ऊपर चला गया है market, जो करंट market उस टाइम पे 19,500 का होगा, तो उससे आपके straddle का जितना डिस्टेंस है उतना ही आप ऊपर जाइए और एक और straddle आपको वहाँ पे डिप्लॉय करना है। इससे क्या होगा, आप दो straddle यहाँ पे डिप्लॉय कर रहे हो, जब दूसरा straddle आप डिप्लॉय करोगे तो ये स्ट्रेटजी बेसिकली एक बॉक्स स्ट्रेटजी बन जाती है। तो उससे क्या होगा, उसमें आपका जो प्रॉफिट है वो स्ट्रैंगल लाइक होगा, फिर straddle लाइक प्रॉफिट आपका नहीं होगा, वो स्ट्रैंगल की तरह बिहेव करेगा। तो ये बेसिकली एक एडजस्टमेंट है, आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो वहाँ पे भी वाइड ही रहती है। तो ये बेसिकली वो एडजस्टमेंट है जो आपको करना है। चलिए ये जो है ये बिल्डर है, बिल्डर में मैंने आपको दिखाया है। बाकी आपकी एक शिकायत रहती है कि मैं सिमुलेटर में नहीं दिखाता, तो चलिए मैं आपको सिमुलेटर में ही दिखा देता हूँ।
जैसे अभी अक्टूबर मंथ है, अक्टूबर मंथ में देखिए मार्केट थोड़ा सा रेंज में ही रहा था, तो मैं आपको सितंबर मंथ में दिखा देता हूँ, 28 सितंबर। यहाँ पे आप देखिए एक सितंबर को मैं trade को इनिशिएट करूंगा। market कहाँ पे trade कर रहा है, 19,400, 19,400 है, ये एट द मनी का लेवल है। ये आप देखिए 19,400 का जो डेल्टा है वो 50 है कॉल और पुट दोनों का। तो मान लीजिए यहीं पे आप एक straddle को trade करते हो, आपका व्यू था कि market ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, मतलब market एक रेंज में रहेगा। ऑब्वियसली अगर आपका यही व्यू है तभी आप एक straddle को trade करोगे। तो आपने 19,400 का एक कॉल और पुट दोनों सेल कर दिए हैं। तो यहाँ पे आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है, आपने एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया है, एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया है। अब जो एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पे market अगर ऊपर जाता है तो जब market, मेरा ब्रेक इवन क्या है, ऊपर की तरफ 19,800 है, नीचे की तरफ 18,900 है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको, अगले दिन मैं देखता हूँ, अगले दिन market ऊपर जाता है, आ, उससे अगले दिन देखते हैं, उससे अगले दिन में market थोड़ा सा ऊपर गया, 19,600 पे market पहुंच गया। मेरा जो ब्रेक इवन है वो 19,835 का है, मुझे अभी छः सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। उससे अगले दिन market फिर थोड़ा ऊपर गया है। देखिए इसमें बाकी और चीज़ें हैं वो मैं यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं कर रहा हूँ। जब आप एक straddle को trade करोगे, देखिए जो एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ वो प्योरली एक अलग एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूँ। इन बिटवीन मैंने इवन straddle के ऊपर और भी वीडियोस बनाए हैं जहाँ पे डिफरेंट एडजस्टमेंट मैंने शेयर किए हैं। तो जब market ऊपर जाता है तो जो पुट वाला पोर्शन है इसको मैं इन्वर्टेड भी जा सकता हूँ, ये भी एक एडजस्टमेंट होता है। या इसके अलावा और भी मल्टीपल एडजस्टमेंट है जो मैंने शेयर कर रखे हैं, उस पर मैं अलग से वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ। तो वो चीज़ यहाँ पे मैं इन्वॉल्व नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं आपको बेसिकली बस एक एडजस्टमेंट दिखा रहा हूँ कि एक straddle को अगर आप trade करते हो तो बॉक्स में आप उसको किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हो और उसका क्राइटेरिया क्या है। इसका मतलब ये नहीं आपको सिर्फ आ, उसी से स्टिक रहना है और चीज़ जो है वो आपको नहीं करनी है। जब एक straddle को trade करते हैं तो बहुत सारी चीज़ होती हैं, जैसे रेफरेंस trade हो गया कि अगर market ऊपर जा रहा है तो करंट वीक का मैं एक ऑप्शन यहाँ पे सेल कर दूंगा कि market ऊपर जा रहा है तो मुझे लॉस होगा, market नीचे आएगा तो जो करंट वीक का ऑप्शन मैंने सेल कर रखा है उसमें मुझे लॉस होगा, लेकिन उससे पहले जो मेरा ओरिजिनल trade है उसमें मुझे प्रॉफिट आ जाएगा। तो इस तरह के रेफरेंस trade है वो यहाँ पे trade किए जाते हैं। तो उन पर मैं ऑलरेडी इवन एक वीडियो डाल भी चुका हूँ कि रेफरेंस trade क्या होते हैं। अपार्ट फ्रॉम that straddle पे भी मैं कई वीडियोस डाल चुका हूँ। तो एक तरह का एडजस्टमेंट नहीं होता, एक स्ट्रेटजी को कई वे में हम एडजस्ट कर सकते हैं। तो आज का जो वीडियो है इसमें बेसिकली मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप एक straddle को बॉक्स में कन्वर्ट करके किस तरह से एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि यही एक तरीका है, इसी से मैं कर सकता हूँ। तो अभी देखिए मेरा जो ब्रेक इवन है वो अभी नहीं टूटा है, लेकिन market ऊपर जा रहा है। market है 19600 पे और मेरा ब्रेक इवन है ये उससे 200 पॉइंट ऊपर है।
यहाँ पे आप देखिए 8 सितंबर को और मार्केट नाइनटीन एट हंड्रेड पे आ गया है, जो कि मेरा अपर ब्रेक इवन है, मेरा लॉस है चार हज़ार रुपये का हो रहा है। तो यहाँ पे अब मैं ये एडजस्टमेंट आपको करके दिखाता हूँ। तो अब आप इसको बॉक्स स्ट्रेटजी में किस तरह से कन्वर्ट करोगे ये मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए बेसिकली आपको करना क्या है, क्राइटेरिया क्या है इस एडजस्टमेंट का, कि जहाँ का आपने straddle सेल किया है, इस केस में 19400 का मैंने straddle सेल किया है, तो जहाँ का आपने straddle सेल किया है वो देखिए करंट मार्केट से कितनी दूर है। तो मैंने straddle सेल किया है 19400 का और करंट मार्केट अभी कहाँ पे है, 19,800 पे। That means market 400 point ऊपर आ गया है और यही मेरा अपर ब्रेक इवन भी है। तो मार्केट जितना ऊपर आ गया आपके straddle से उतना ही ऊपर आप जाइए और वहां पे एक और straddle को आप सेल कर दीजिए। That means 19400 से मार्केट 400 पॉइंट ऊपर आ गया है 19800 पे, तो 400 पॉइंट क्योंकि मार्केट ऊपर आया है तो अब 400 पॉइंट ऊपर आप जाइए और वहां का एक straddle आप सेल कर दीजिए। तो 19800 से अगर मैं 400 पॉइंट ऊपर जाता हूं तो, तो कौन सा लेवल आ जाता है, 20200 का। यही अगर मान लीजिए मार्केट 19,900 पे आ जाता तो फिर वो 500 पॉइंट दूर हो जाता, तो फिर मैं 500 पॉइंट ऊपर जाता। ठीक है, इस केस में मैं कहाँ जाऊँगा, 20,200 पे, 400 जो करंट मार्केट है उससे 400 पॉइंट ऊपर। तो 20,200 पे मैं जाता हूँ, यहाँ का एक कॉल ऑप्शन मैं सेल करता हूँ, एक पुट ऑप्शन मैं सेल करता हूँ। तो अब आप देखिए ये मैंने इसको एक बॉक्स में कन्वर्ट कर दिया है। अब इसका जो पे ऑफ चार्ट है ये स्ट्रैंगल जैसा बनता है। स्ट्रैंगल में क्या होता है ये आप देखिए, स्ट्रैंगल में मैं एक आउट द मनी का कॉल ऑप्शन सेल करता हूँ, आउट द मनी का पुट ऑप्शन सेल करता हूँ, तो वहां पे इस तरह का पे ऑफ चार्ट बनता है। ये मेरी प्रॉफिटेबल रेंज होती है और रेंज में जो प्रॉफिटेबल रेंज है उसमें जो प्रॉफिट होता है वो through out the range similar रहता है। जबकि straddle में एक कोन बनता है जहां पे अगर जहां का आपने straddle सेल किया है उस मिड पॉइंट पे आपका प्रॉफिट वो मैक्सिमम होता है। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो प्रॉफिट आपका नीचे आता जाता है, अगर मार्केट नीचे गया तो वहां पे भी प्रॉफिट आपका कम होता जाएगा। लेकिन जो स्ट्रैंगल होती है, स्ट्रैंगल में आपका प्रॉफिट है वो through out the profitable range बिल्कुल सिमिलर होता है, सेम होता है। तो जब जब मार्केट आपकी straddle को चैलेंज करता है तो वहां पे आप क्या करोगे, आप ऊपर की तरफ एक और straddle को यहाँ पे लगा दोगे और जब इन दो straddle को हम कंबाइन करेंगे तो ये किस तरह का इफेक्ट देगा, एक स्ट्रैंगल जैसा। क्यों? क्योंकि अब ये जो straddle थी इन दोनों को जैसे मैंने कंबाइन किया ये एक बॉक्स स्ट्रेटजी बन गई है। इसको बेसिकली बॉक्स स्ट्रेटजी बोलते हैं। तो इससे होता क्या है, देखिए मेरा ब्रेक इवन था उसको मार्केट ने टच कर दिया था, अब मेरी प्रॉफिटेबल रेंज है ये और वाइड हो गई है।
जहाँ मेरे ब्रेक इवन को टच कर दिया था मार्केट ने, अब मेरा ब्रेक इवन कहाँ पे चला गया है, 20,250 पे। मैंने और जो मेरा ब्रेक इवन था उसको 400 पॉइंट और ऊपर शिफ्ट कर दिया है, इसको बॉक्स स्ट्रेटजी में कन्वर्ट करके। तो आप मार्केट से एक रेंज ले सकते हो, ठीक है। अब क्या होगा, अब एक एक दिन करके मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। अब देखिए मार्केट मान लीजिए यहाँ से नीचे गिर जाए या मार्केट तेजी से ऊपर चला जाए और आपका जो लॉस मेकिंग, आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है वो काफ़ी वाइड है, लेकिन स्टिल अगर मार्केट इसको तोड़ के ऊपर या नीचे जाता है तो option selling में हमें क्या एज मिलती है कि जहाँ पे आपको प्रॉफिट हो रहा है उस ऑप्शन में आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए और जहाँ पे आपको लॉस हो रहा है उसको आप रोल ओवर कर दीजिए। तो ये चीज़ हम सिर्फ option selling में ही कर सकते हैं, बाइंग में नहीं कर सकते। तो ये एक एज होती है कि अगर मार्केट मेरी प्रॉफिटेबल रेंज में रहेगा तो अच्छी बात है, अगर वो प्रॉफिटेबल रेंज में नहीं रहता है तो फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं ये जो जिस ऑप्शन में मुझे लॉस हो रहा है, जो ऑप्शन मैंने बेच रखा है जिसमें मुझे लॉस हो रहा है, उस जो जहाँ प्रॉफिट हो रहा है उसको मैं बुक कर लूँगा और जहाँ पे लॉस हो रहा है उसको मैं रोल ओवर कर दूंगा अगले एक्सपायरी में, ठीक है। तो इस केस में देखते हैं, तो ये बेसिकली एडजस्टमेंट है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। वो एडजस्टमेंट ये है कि आपको एक straddle को एक बॉक्स स्ट्रेटजी में किस तरह से कन्वर्ट करना है और उसका इफेक्ट क्या आता है, ये बेसिकली मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। मेरा जो अपर ब्रेक इवन था वो यहाँ पे टच हो गया था, बट उसके बाद मैंने इसको बॉक्स स्ट्रेटजी में कन्वर्ट किया और मेरा जो ब्रेक इवन जो टच हो चुका था अब वो 400 पॉइंट ऊपर शिफ्ट हो गया। तो ये इफेक्ट आता है जब आप एक straddle को बॉक्स स्ट्रेटजी में कन्वर्ट करते हो। और बॉक्स स्ट्रेटजी में आप किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हो, जो आपका straddle है जिस तरफ मार्केट ने आपको चैलेंज किया है, तो जो करंट मार्केट है उससे आपके straddle की जितनी दूरी है इतनी दूरी आप और ऊपर या नीचे जाइए और वहाँ पे एक और straddle को आप लगा दीजिए, और जैसे आप दूसरा straddle लगाते हो तो दोनों जो straddle हैं ये कंबाइन होकर एक बॉक्स स्ट्रेटजी बना देते हैं। तो मार्केट मेरी प्रॉफिटेबल रेंज में है लेकिन मार्केट ऊपर जा रहा है, मेरा लॉस है दस हज़ार रुपये का है। मेरा अपर ब्रेक इवन कहाँ पे है, ट्वेंटी थाउजेंड टू फिफ्टी पे मेरा ब्रेक इवन है, ट्वेंटी थाउजेंड पे मार्केट आ गया है, twenty thousand almost two hundred पे मार्केट आ गया है। अब देखिए इस केस में आप देखिए मार्केट ऑलमोस्ट मेरे अपर ब्रेक इवन पे आ गया, हालांकि तोड़ा नहीं है लेकिन अपर ब्रेक इवन पे मार्केट आ गया है। अब यहाँ पे मान लीजिए मार्केट कल एक गैप अप में और मार्केट यहाँ पे पहुंच जाता है, तो आप क्या करोगे, तो जिन ऑप्शंस में आपको प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट आपको कौन से ऑप्शंस में होगा, जैसे पुट ऑप्शन आपने सेल कर रखे हैं वहां पे आपको प्रॉफिट होगा, कॉल ऑप्शन आपने सेल कर रखे हैं वहां पे आपको लॉस होगा। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपके पास कैपिटल है तो आप यहाँ पे मार्टिंगल लगा सकते हो, जो प्रॉफिटेबल trade है उनमें आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए और जो लॉस मेकिंग trade है उनमें आप मार्टिंगल लगा दीजिए। या दूसरा क्या कर सकते हो, आप इसको रोल ओवर कर सकते हो अगले एक्सपायरी में, रोल अप भी कर दीजिए और रोल ओवर भी कर दीजिए कि आपने थोड़ा सा ऊपर का ऑप्शन सेल कर दिया और अगले एक्सपायरी में क्योंकि आप इसको सेल कर रहे हो तो आपको जो, जो क्रेडिट है उस पर आपको सेक्रीफाइस करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो ऑप्शन है ये ऊपर भी शिफ्ट हो गया है और आपने किसी क्रेडिट पे भी सेक्रीफाइस नहीं किया है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ एडजस्टमेंट कई तरह के होते हैं, उनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पे देखते हैं, market twenty thousand two hundred पे trade कर रहा है, मेरा जो लॉस है ये नाइन्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है। बाकी मैं आपको ये बोलूँगा ट्वेंटी सितंबर यहाँ पे हो गया है और ट्वेंटी एट्थ की मेरी एक्सपायरी है, तो मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि लास्ट वीक में आपको नहीं जाना चाहिए, ट्वेंटी सेकेंड को आप इस trade में से निकल जाइए। और आज बीस तारीख हो गई है, that means परसों इस trade में से आप निकलने का देखिए। यहाँ पे बारह सौ रुपये का मुझे प्रॉफिट हो रहा है और ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर हो गया है। ट्वेंटी सेकेंड को मैं trade में से एग्जिट लेने की सोचूंगा। मेरा प्रॉफिट है ये नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का है, तो यहाँ पे बेसिकली आ, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि यहाँ पे आप निकल जाइए, क्योंकि लास्ट वीक में अगर आप जाते हो तो गामा रिस्क वहाँ पे ऐड हो जाता है। तो गामा रिस्क से बचने के लिए और लास्ट वीक में आपको कभी भी नहीं जाना चाहिए। गामा रिस्क बेसिकली ये होता है कि आपके प्रॉफिट और लॉस आने के रेट है वो बढ़ जाती है। market में छोटा सा मूव आप, आपके फेवर में आया तो आपका प्रॉफिट भी तेज़ी से ऊपर जाएगा, लेकिन छोटा सा मूव आपके अगेंस्ट आ गया तो आपका लॉस है वो भी तेज़ी से होगा। तो इस वजह से गामा रिस्क है वो उससे एक Option Sailor को बच के रहना चाहिए और उससे बचने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि वो एक्सपायरी के बहुत पास में ना जाए, लास्ट वीक में आपको एंटर नहीं करना है। तो अगर मैं इस trade में होऊंगा तो मैं आज यहाँ पे निकल जाऊंगा जब मेरा प्रॉफिट नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का हो रहा है, क्योंकि market ने ऑलमोस्ट मेरे अपर ब्रेक इन को टच करके market आया। market अगर यहीं पे घूमता तो मेरा प्रॉफिट इससे थोड़ा और बेटर होता, लेकिन market ऊपर गया है और उसके बाद market नीचे आया है। तो यहाँ पे मेरा जो प्रॉफिट है, फिलहाल जो प्रॉफिट है वो नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का है। आपको मैं दिखा देता हूँ, अगर आप एक्सपायरी डे तक इसमें रुकते हो तो अगले दिन मेरा प्रॉफिट है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है। ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर को आप देखिए मेरा प्रॉफिट है थर्टी वन हंड्रेड रुपीज़ का है और एक्सपायरी कब की है, ट्वेंटी एट्थ की। ट्वेंटी सेवन को मेरा प्रॉफिट है ये थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है। और एक्सपायरी डे तक अगर आप जाते हो, जो मैं आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करता हूँ, बहुत डेंजरस चीज़ होती है, तो इस लोब में आके, इस ग्रिड में आके आपको यहाँ तक जो एक्सपायरी डे है उस तक आपको नहीं जाना है। अब इस केस में आपको चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ है, तो it's like कि आप लकी थे, आपको प्रॉफिट हो गया कि market आपके रेंज में रहा, लेकिन अगर market यहाँ से ऊपर या नीचे चला जाता तो आपका जो लॉस है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ता है यहाँ पे। और स्पेशली जो ओपन स्ट्रेटजीज होती हैं वहाँ पे गामा रिस्क से आपको खास बचना चाहिए, लास्ट वीक में आपको वहाँ पे नहीं जाना चाहिए। तो ये है वो स्ट्रेटजी जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था। तो बेसिकली जो एडजस्टमेंट है वो आपको किस तरह से करना है, उसका क्राइटेरिया क्या है, ये मोटा मोटी मैं आपको दिखाना चाहता था कि आप जैसे ही एक straddle को trade करते हो, अगर market आपके ब्रेक इवन को टच करता है तो जितना डिस्टेंस है आपके straddle और आप जहाँ पे करंट market है उसमें उतना ही डिस्टेंस आप ऊपर जाइए अगर ऊपर की तरफ चैलेंज किया है तो, या उतना ही डिस्टेंस आप नीचे जाइए अगर नीचे की तरफ चैलेंज किया है तो, और वहाँ पे एक और straddle को आप लगा दीजिए।
तो इससे होगा क्या, दोनों straddle को जब आप कंबाइन करोगे तो वो एक बॉक्स स्ट्रेटजी बन जाती है जिसका पे ऑफ चार्ट है वो स्ट्रैंगल जैसा होता है। तो ये आपको किस तरह से trade, किस तरह से आपको एक straddle को एक बॉक्स स्ट्रेटजी में कन्वर्ट करना है, बेसिकली वो चीज़ मैंने आपको यहाँ पे दिखाई है। चलिए तो अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, लेकिन वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं आपको बता दूं, इस कमिंग सैटरडे को मैं एक फ्री वेबिनार कंडक्ट कर रहा हूं जो कि होने वाला है कैलेंडर स्प्रेड के ऊपर। इसमें रजिस्टर करने के लिए नीचे मैंने लिंक दे दिया है ऐप का, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे आप इस वेबिनार के लिए रजिस्टर कर सकते हो। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.